नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में प्रमुख रूप से बात करने वाले हैं पीटी के डेट के ऊपर, किस डेट को आपका पीटी स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों अभी आपने रनिंग यदि स्टार्ट कर दिया है तो आपके साथ में क्या-क्या समस्याएं आ रही है और उसका क्या-क्या सॉल्यूशन हो सकता है। देखिए साथियों, कल के डेट में ही मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का एक सर्कुलर जारी हुआ था जिसमें ये आपको तो कंफर्म हो गया है कि आपका जो फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट का डेट होगा वो जनवरी के अंदर होगा। आप देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पे आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रखा है। यहाँ पे देखिए, level one recruitment arrangements for conducting PET ETC from January 2023 onward. ठीक है, तो जनवरी 2023 में तो आपका पीटी हो जाएगा। और अब देखिए एक महीने के आसपास का आपका समय बचा हुआ है, आज 2 दिसंबर है, तो दिसंबर आपके पास में पूरा बचा हुआ है। जनवरी में आपको टाइम नहीं मिल पाएगा। मे बी आपका 2 जनवरी से ही पीटी स्टार्ट हो जा हो जाए, आपका जून का जो है वो 3 जनवरी से हो जाए। सो दोस्तों एक महीने का टाइम है। अब देखिए आपने पीटी के लिए तैयारी स्टार्ट कर दिया है। आपको भी ये भली भांति पता है कि 35 केजी का जो वज़न उठा करके रनिंग है वो काफ़ी आसान है। लगभग 100% में से 99.9% कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो इसे कवर कर लेते हैं, लेकिन जो रनिंग वाला पार्ट है वो मैक्सिमम कैंडिडेट कवर नहीं कर पाते हैं। अप्रॉक्स में 30 टू 40% ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जो कि बाहर हो जाते हैं। तो उन कैंडिडेट में शामिल नहीं होना है और कैसे रनिंग को जो है वो आगे लेकर के जाना है ताकि सिलेक्शन हो पाए। देखिए दोस्तों, यदि अभी आपने रनिंग स्टार्ट कर दिया है और कहीं पे कोई भी एकेडमी आपने ज्वाइन नहीं किया है और आपका आप ये मन बना लिए हैं कि आपको खुद से तैयारी करना है, ठीक है, तो देखिए खुद से तैयारी कर रहे होंगे और आप ग्रामीण परिवेश से नहीं हैं या फिर कभी आपने दौड़ की तैयारी नहीं की है या फिर खेल कूद से संबंधित नहीं है दोस्तों, तो ऐसी स्थिति में जब अभी आप रनिंग करते होंगे तो आपका जो टाइमिंग है वो छः मिनट के आसपास आता होगा। ठीक है, देखिए छः मिनट के आसपास आता होगा और आप किसी के पास में दौड़ रहे हैं और वो पहले से रनिंग का तैयारी किया हुआ है, तो अपने आप को आप डिमोटिवेट कर लेते हैं कि भाई मेरे से नहीं होगा, अब मेरा पाँच मिनट, साढ़े पाँच मिनट, छः मिनट के आसपास आ रहा है। तो सबसे पहला देखिए, सब कुछ दोस्तों आपके माइंड का गेम है, कुछ भी यहाँ पे आपका शरीर का कार्य नहीं होना होने वाला है। जो भी होगा वो आपके माइंड का गेम है। बस आपको अपने मानसिक रूप से मजबूत बनना है, तब जा कर के आप जो है वो आपका शारीरिक एफिशिएंसी अपने आप काम करने लगेगा। सबसे पहले तो देखिए आपको आपके आसपास कोई वैसे दौड़ने वाले कैंडिडेट होंगे, उनका पीछा आपको नहीं करना है। ठीक है, आपके कोई दोस्त होंगे या फिर कोई भी कैंडिडेट होंगे जो आपके साथ में दौड़ते होंगे, उनका दौड़ अच्छा होगा, तो सबसे पहले तो उनका पीछा नहीं करना है। अगर उनका पीछा करते हैं तो आप पहले दिन ही डिमोटिवेट हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए आप रनिंग स्टार्ट किए हैं तो ऐसी स्थिति में बहुत सारे प्ले स्टोर पे ऐप है, जैसे रन ट्रैकर, एडिडास रनिंग, ये सब आपका टाइमिंग के साथ में डिस्टेंस भी बता देते हैं कि आपने एक किलोमीटर का रनिंग जो है वो कितना मिनट में, कितना सेकेंड में कवर किया है। तो सबसे पहले तो दोस्तों स्टार्टिंग के अंदर आपको ये रन ट्रैकर या फिर एडिडास रनिंग जैसे कोई भी ऐप का या फिर टाइमर का उपयोग नहीं करना है।
यदि आप टाइमर या फिर इन ऐप का उपयोग करते हैं और शुरू के अंदर, शुरू के दिनों में ही जब आप स्टार्ट करते हैं और आपका छः मिनट, पाँच मिनट लग जाता है, साढ़े पाँच मिनट लग जाता है, तो आप ऑटोमेटिकली डीमोटिवेट हो जाते हैं और आपको ऐसा महसूस होगा कि भाई हमसे नहीं होगा, ठीक है। तो ये काम तो यदि अभी आप स्टार्ट कर रहे हैं और आप मन बना लिए हैं कि भाई आपको खुद से घर पे ही तैयारी रह करके तैयारी करना है, कोई एकेडमी ज्वाइन नहीं करनी है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि शुरू के अंदर किसी का पीछा नहीं करना है, पहली बात हो गया। दूसरी बात कि कोई भी आपको ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं करना है, कोई भी आपको टाइमर वाला ऐप जो है वो नहीं लगाना है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखिए आपको दोस्तों प्रारंभिक दस दिन, कम से कम जो शुरू के दस दिन हैं उसमें जितना हो सके आप स्लो रनिंग करें और जितना हो सके आप एफिशिएंसी बढ़ाने का प्रयास करें, मतलब लॉन्ग रन करने का प्रयास करें, ठीक है। स्लो स्लो रनिंग करें और जितना हो सके लंबा दौड़ें, मीन्स तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर, पाँच किलोमीटर के आसपास। तो देखिए मैक्सिमम आप दोस्तों अपना एफिशिएंसी बढ़ा करके चार किलोमीटर तक दौड़ने का प्रयास करें, ठीक है। शुरू के दिनों में जितना हो सके स्लोली स्लोली, ठीक है। आपको ज़रा सा भी अपने शरीर को खींचना नहीं है, स्लोली स्लोली रनिंग करने का प्रयास करें और अप्रॉक्स में धीरे धीरे करके पहले दिन एक किलोमीटर, फिर डेढ़ किलोमीटर, इस टाइप से करते करते आपको चार किलोमीटर तक रनिंग करनी है। और ऐसा दोस्तों कम से कम आप दस से पंद्रह दिन कर सकते हैं, पंद्रह दिन तक आप कर लें। आ, इस तरह से क्या होगा कि आपका जो मसल्स होगा, आपका जो जॉइंट होगा, नी होगा, जो होल बॉडी होगा दोस्तों, वो अपने आप को एक बार प्रिपेयर कर लेगा, अपने आप को तैयार कर लेगा कि भाई हाँ अब हम दौड़ सकते हैं, ठीक है। अब जब आपका दस से बारह दिन हो जाता है दोस्तों, उसके बाद आप जो है देखिए इसी दौरान आपका जो नी होगा, घुटना होगा, उसमें पेन भी होगा, आपका जो सीन पेन होगा, मतलब आपके जो मसल्स होंगे वहाँ पे भी दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सीन पेन भी होगा, नी भी पेन करेगा, आपका घुटना भी दर्द करेगा। तो ऐसी स्थिति में देखिए रेस्ट आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, रेस्ट आपको ज़रा सा भी नहीं लेना है। आप रेस्ट करते हैं तो एक दो दिन के अंदर ठीक हो जाएगा, लेकिन दोस्तों रेस्ट आपको नहीं करनी है। आप जहाँ पे आपका पेन कर रहा है वहाँ पे आपको क्या करना है, आप दोस्तों सिंपली जो है वो सरसों का तेल उसको गर्म कर ले, उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल दे, पेस्ट बना ले और वहाँ पे डाल दे। ऑटोमेटिकली आपका एक दिन में ये जो पेस्ट है वो दर्द खींच लेगा, चाहे कैसा भी दर्द हो, तो ये आपका दर्द जो है वो ऑटोमेटिकली खींच लेगा। तो इसको लेकर के बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है। आपका कितना भी नी पेन करेगा, सीन पेन करेगा, आपको स्लोली स्लोली जो है वो नेक्स्ट डे, डे जा कर के दौड़ना ही है, ठीक है। तो इस टाइप से आप दस से बारह दिन कर ले, उसके बाद आप एडिडास रनिंग या फिर रन ट्रैकर जैसे ऐप को इस्तेमाल करें और अपना एक बार रनिंग का देखें कि भाई एक किलोमीटर जो है वो आपका कितना में आ रहा है, ठीक है। आप दस दिन बारह दिन कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका चार चालीस, चार पैंतीस इस टाइप से आने लगेगा, ठीक है। अब जब इतना आने लगेगा दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद फिर से आपको कुछ दिन तक स्लोली स्लोली रनिंग करनी है। सात से आठ दिन तक फिर से स्लोली स्लोली रनिंग करें और रनिंग करने के बाद दोस्तों फिर से एक बार आप रन ट्रैकर देखिए, आप फिर जब आप रन ट्रैकर एक दिन देख लेते हैं उसके बाद बार बार नहीं देखना है। बार बार देखेंगे तो फिर आप सोचेंगे कि भाई पहला दिन मेरा चार चालीस आ गया, फिर दूसरा दिन आप सोचेंगे कम करें, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आप जब ऐसा करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली डिमोटिवेट हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं करना है। फिर से आपको स्लोली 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 रनिंग करनी है और फिर आप लॉन्ग रनिंग करने का प्रयास करें और फिर अंतिम में, ठीक है, देखिए मैं आपको शुरू का दस दिन का शेड्यूल बता दिया, उसके बाद आपको रन ट्रैकर एडिडास रनिंग का इस्तेमाल करना है, फिर आपको स्लोली रनिंग करनी है छः से सात दिन और उसके बाद फिर से दोस्तों अपना बॉडी को आप एक बार तैयार करें और स्पीड रनिंग करने का प्रयास करें लास्ट के दिनों में दिनों में। और आपका जब पीटी डेट होगा दोस्तों उससे दो से तीन दिन पहले रेस्ट करना स्टार्ट कर दें, मतलब जिस दिन आपका पीटी है उससे दो से दो दिन तीन दिन पहले आपको रनिंग नहीं करनी है, अपना आप बॉडी को जो है वो तैयार करना है, रिलैक्स होने देना है, ठीक है। तो आपका ऑटोमेटिकली बॉडी जो है वो रिपेयर हो जाएगा और फिर दौड़ के लिए आप जो है वो तैयार हो जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने एक आपको ओवरऑल पैकेज बता दिया कि एक महीने के भीतर अभी आपको क्या करना है और डी मोटिवेट अपने आप को नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि जो भी गेम है यहाँ पे वो आपका माइंड का ही गेम गेम है। आपका देखिए आपका शरीर हष्ट-पुष्ट है, कोई भी रोग नहीं है, लेकिन फिर भी आप सोचते हैं कि दौड़ मैं नहीं पा रहा हूँ, तो जो भी खेल है यहाँ पे आपके मस्तिष्क का है, ठीक है। सो घबराने की आवश्यकता नहीं है और ना ही किसी का भी पीछा करने की आवश्यकता है। कोई आपको यहाँ पे आर्मी के धावक होंगे या फिर स्टेट पुलिस का तैयारी करते होंगे या फिर खेल में अच्छे होंगे तो उनका भी पीछा नहीं करना है, आपको धीरे-धीरे करके ये स्टेमिना अपने अंदर लानी है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई समस्या रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।